आज हम बात करेंगे एक ऐसे आदमी की जो खुले आम धमकी देता था एक ऐसे आदमी की जो मुंबई को देश की राजधानी बनाना चाहता था एक ऐसे आदमी की जिसके दर्बार में विरोधी भी हाजरी लगाने आते थे इनका नाम था बाला साहेब ठाकरे बाल ठाकरे का बच्पन का नाम बाल केशव ठाकरे था जो समय के साथ साथ बाला साहिब ठाकरे बन गया बाल ठाकरे को हिंदू हिदेस समराट भी कहा जाता है इनका बिना देखे भाशन देना लोगों को इतना भाता था कि इनका भाशन सुनने लाखों की भीड जमा हुआ करती थी बाल्ठाकरे एक मशूर क्रांतिकारी कार्टूनिस्ट थे 1950 के दशक में टाइमस ओफ इंडिया के संडे एडिशन में इनके ही कार्टून छपा करते थे दस साल ये काम करने के बाद 1960 में उन्होंने इस नौकरी को छूड़ दिया था बाल्ठाकरे चांदी के सिंधासन पर बैठने के शौकीन थे इनके दर्बार में विरोधी भी हाजिती लगाया करते थे बाल्ठाकरे ने शिवाजी पार्क में 19 जून 1966 को नारियल फोड़ कर शिवसेना पार्टी बनाई थी बाल्ठाकरे ने 1980 के आसपास मुसल्मानों के बारे में कहा था कि ये कैंसर की तरह फैलते जा रहे हैं देश को इनसे बचाया जाना चाहिए महराश्ट्र में बिहारियों के खिलाफ 1960 और 1970 के दशक में लूंगी हटाओ पूंगी बचाओ अभियान चलाया गया था बाल्ठाकरे ने अपने समाचार पत्र के फ्रेंट पेज पर भी लिखा था कि एक बिहारी सौ बिमारी बाल्ठाकरे कभी भी किसी से मिलने नहीं जाते थे जिसको उनसे मिलना होता था वो खुद उनके घर आता था भारत की बड़ी-बड़ी हस्तियां बीर पीने और उनसे मिलने उनके घर आती थी बाल्ठाकरे अपने भाषणों में हिटलर और श्रेलंका के आतंकी संगठन लिट्टे की सूप दारीव किया करते थे बाल्ठाकरे ने अपनी मौत से दो महीने पहले कहा था कि आर्मी मेरे हावाले कर दो मैं देश को एक महीने में ठीक कर दूँगा बाल्ठाकरे को सिगार वाइट वाइन उत्यादी पीने का शौक था 1995 में बाल्ठाकरे को दिल का तौरा आया था जिसके बाद उन्होंने पाइप पीनी छोड़ दी थी 1992 में बाबरी मस्जिब गिरा दी गई इसके बाद जब बाल्ठाकरे से आपकी अदालत शोव में पूछा गया क्या ये काम शिव सैनिकों नहीं किया है तो उनका ये कहना था कि यदि ये काम शिव सैनिकों नहीं किया है तो ये गर्व की बाद है 1990 के करीब जब आतंक वादियों ने अमरनाथ यात्रा बंद करने की धूंकी देते वे कहा था कि जो अमरनाथ जाएगा वो वापस नहीं आएगा तब बाल्ठाकरे ने अपने बयान में कहा था कि हज जाने वाली 99 प्रतिशत फ्लाइट मुंबई एरपोर्ट से जाती है देखते हैं कि यहां से कोई यात्री मक्का मदीना कैसे जाता है इससे अगले दिन से ही अमरनाथ यात्रा शुरू हो गई मरने के बाद बाल्ठाकरे को 21 तोपों की सलामी दी गई थी जबकि वो ना था मुख्यमंत्री थे और ना ही सामसत ऐसा रुत्बा था बाल्ठाकरे का 17 नौबर 2012 को बाला साहिब ठाकरे का निधन हो गया था इस दिन मुंबई बंद था गरीब 5 लाख लोग इनकी अंतिम यात्रा में शामिल हुए थे तो आज की वीडियो में बस इतना ही अब आप हमें कमेंट बॉक्स में बताईए कि आप बाबा बाल्ठाकरे के बारे में क्या सूचते हैं